हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School Atrauli Aligarh से। आज हम क्लास थर्ड में चैप्टर इलेवन विराम चिन्ह की रीडिंग करते हैं। विराम का अर्थ क्या होता है बेटा? रुकना या विश्राम करना। ओके तो बोलते लिखते लिखते समय जहाँ हमें रुकना पड़ता है तो वहाँ विराम चिन्ह का प्रयोग करते हैं। अलग अलग तरह के चिन्ह होते हैं बेटा। यस देखिए बच्चों, विराम का अर्थ है रुकना, विश्राम और चिन्ह का अर्थ है निशान। जैसे देखिए, अरे विनय, जैसे ये आ गया, तुम कहाँ जा रहे हो? क्वेश्चन मार्क। मैं बाज़ार से सब्ज़ी लेने जा रहा हूँ, पूर्ण विराम, ठहरो, कॉमा, मैं भी साथ चलता हूँ। ये सब क्या है बेटा? विराम चिन्ह है। ओके, इस देखिए परिभाषा देखिए, भावों और विचारों को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग वाक्य के बीच या अंत में किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। देखिए विराम चिन्ह के प्रकार हैं, पूर्ण विराम, इस चिन्ह का प्रयोग किसी बात को पूरा हो जाने के बाद किया जाता है। नेक्स्ट है अल्प विराम, पढ़ते या बोलते समय कम समय तक रुकने के लिए जो चिन्ह लगाया जाता है उसे हम अल्प विराम कहते हैं। अब है प्रश्नवाचक चिन्ह, इस चिन्ह का प्रयोग प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में किया जाता है। ओके बेटा, यस, जैसे तुम कहाँ जा रहे हो तो प्रश्न है, ये प्रश्नवाचक चिन्ह है। विस्मयादिबोधक यानी आश्चर्यचकित बातों के लिए इस चिन्ह का प्रयोग विस्मय, हर्ष, शोक, इच्छा आदि भावों को प्रकट करने के लिए किया जाता है। जैसे अरे तुम पास हो गए, छे कितनी गंदगी है, ये सब क्या है? विस्मयादिबोधक ये वाक्य है, ये चिन्ह विस्मयादिबोधक। तो विराम का अर्थ है रुकना या विश्राम, चिन्ह का अर्थ है निशान। लिखते समय बीच में रुकने की जगह जो चिन्ह लगाते हैं उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। तो इतना बेटा आप रीडिंग करेंगे और समझेंगे। सो बाय बेटा।